सबी को नमस्कार मैं अमित्तिवारी दोस्तों मेरे साथ एक ऐसे शक्षियत हैं जिनके पहचान बताने के लिए मुझे जरूरत नहीं है कि आजकल गोदी मीडिया की ज़्यादा धुलाई करते हैं और सबसे यह बात है कि इनको पहले स्टैंबरिंग की बहुत ज़्यादा समस्या थी आज इन्होंने अपनी आवाज को ताकत बना करके गोदी मीडिया की ऐसी धुलाई करते हैं तो आप देखते रह जाएंगा उन्होंने एक ची दरसाई है कि हम इतने बेशरम हैं कि तमाम लोग वीसे सके और यहां तक कि कॉंग्रेस के बड़े बड़े नेता कह रही है कि इसा क्यों हो रहा है कि इस बार राहूल गांदी का चेरा हटा लिया गया है मीडिया ने यह पहले ही भांप लिया था कि यह चुनाओ कॉंग्रेस जीतने वाली है तो उन्होंने ओपिनियन पॉल और एजिट पॉल से वहां पर मोदी जी की तस्वीर हटाकर जेपी नड़ा की तस्वीर लगा ली तो और किस तरीके से आज पूरा दिन मीडिया ने एक अपरकार से खेल खेला और नरेंदर मोदी की फोटो हटाक जेपी नड़ा के लगाई जेपी नड़ा को बली का बक्रा बनाया गया और कॉंग्रेस अध्यक्स मालिकारजुन खड़गे की तस्वीर लगई और आहुल गांदी की तस्वीर नहीं लगाई ताकि यह पता चल सक स्वीर तो नवस्कार भई आपका खूतों शुक्रिया कि आपने हमें यहां पर अंतृत लिया और बोका दिया तो मुझझे रही पास टैमरिंग की तो इसा नहीं है कि नहीं है उस स्टैमरिंग चली गई है तो स्टैमरिंग आज भी मुझूद है उसी के साथ मेरा जीर बीत रहा है। और मेरे कोशिस है कि हाँ पहले से थोड़ा बहतर हुआ हूं इस बहतर हो थोड़ा और ज्यादा बहतरीरन किया जाए इसा में मानता हूं स्टेमरींग की बात रही तो मुझे यहां लग रहा आ, बोगा एक दो इस लड़कें जिनको स्टेमरींग होती है उणको भी लगा है कि इसका फोईलाज नहीं है इसी के साथ जी रही है आप कहें सकते हैं कि मैं भी जी रहा हूँ जी मुझे याद है राकेश जी जब मेरे से आप से बहुँ शालो पहले बात हो रही थी जब मैं आपके वीडियो को दब देखा करता था मैं सुचा कि राकेश जी की आवाज कैसी इबर कॉल लगा कर देखते हैं तो आपको कॉल लगा कर मैंने देखा था हर शब्दों में चिनल उपन किया था कि अगर मैं एक बार बोलना शुरू कर देता हूं, उसके बाद मुझे डिकत नहीं नहीं होती है और खासकर हिंदी में उतनी जादा दिकत नहीं होती है जो मेरी यहां के स्थानिया भासा है, मैं आता हो राजस्थान से, यहां के अपनी भासा में बोलना यह सब्द हो गया इसे हो गया इन सब्दों में बहुँ ज़्यादा दिक्कत होती है और दिमाद पहले सही मतलु इतना रहता है कि आपे तुम अटकेगा अटकेगा तो यह बहुँ ज़्यादा दिक्कत है कि आपने दिक्कतों का सामना किया कितना संगर्स कियाए है अगर आपको इसे यह जीजिसे कि आपको अन्य कोई चीजिसे हैं यह पिए अन्धा ओक वरका ते अगर आप strem rung है अगर आपको strem ring होती है आप ठकलाते हैं तो लोग आपका mazak बनाता अगर को उतनी ज्यादा मतलों video editing करूँगा तो अगर कोई और कर सकता है, अगर कोई वह वह वड़ीव गना सकता है, तो मैं भी बना सकता हूँ, मैंने अपने आपको कभी भी मतलब से बांद गये नहीं रखा कि मुझे यूटुपर बनाने के कान पकाफी स्टेंड़ीव कम हूई तो राकेजी आपने स्टैमरिंग को और कम करने के लिए आपने ऐसा क्या किया इतनी बहतरीन आवाज आपने पाल लिए आपको क्या लगता है तो वहां पर लोगों को यह नहीं पता है कि मुझे स्टैमरिंग हो और नहीं मैंने उनको बताया है कि मैं स्टैमरिंग हुआ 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 ह तो आवरकम वेसे तो कोई भूर नहीं बोलूगा कि मैंने उतरा जाद कोई अभधास नहीं किया है कि उसके कार्ण मेरी कम नहीं हुआ है हाँ एक तो इससे स्पीस थेरपी जैदिन को मैं फोलो किया है उन्होंने कहा है कि हम आपको देखेंगे कि आपके इतने ठीकत है सिर्फ एक बार बात करने के आप से 500 रुपे लेंगे मैं कोई लिख नहीं उन्होंने का कि वह कहते हैं कि आप आपके पास आपके आपके रहें कभी तो यह जो फायदा हुआ हुआ है जा है कि मैं पिछाले चार साल से यूटीबर काम क्या और मेरा जया माना है कि किसी नए सक्त didilect camp करना और फ़ों से बात करना अगर आप लिसां के सामने पोल या आगर आप रगती हैं तो कौ लगता है कि बऊठ बढ़ा प्रेसर तो यहीं दो प्रेसर नहीं मुझे बनाए कि शायद बहुत ज्यादा इसका सर्मुझतर हुआ है और हिंदी में बहुत कम होई है मैं हिंदी बोलता हूं तो इतनी ज़ता श्टेमरें नहीं नहीं बॉल लोगों के साम आज वह राकीष सी आपने मुझे यह बार फोन किया था अपने स्पीजच अरेपी का शिक्र किया थे लुम मैं ने आपको एक राया दिया कि आपको यह तरह एक जरुरद नहीं अस्विश थरेपी वाले कर्वाते हैं हैं आप वो कर रहे हैं अगर आपके अंदर संकल्व और consistency है अपने वीडियो बनाने का कोई जरूरत नहीं पड़ता है इस पीज थरेपी उनको जरूरत होती है जिनके अंदर वो consistency नहीं आ पाता है लगातार अपने उपर काम नहीं कर पाते कि उनको बोलो कि practice करने को आपको साथ दिन तक तक करना यह तो निए रूप फिर ठाइम करता है फिर छोड़ देते हैं इसे बड़ी प्रेक्टिस नहीं हो सकती बना करके आप उससे देखते हैं बार बार कि मेरे अंदर गलतियां क्या है और कौम से नहीं बोल पाया फिर आप दुबारा ट्राय करतें तो बहुत बढ़िया प्रैक्टिस है यह आपको स्पीस थेरपी की जोरत नहीं है आप वैसे भी इतने आगे चले गए हैं और आपकी तरह बनने के लिए बहुत लोग सपने भी देख रहे हैं हाँ साइद यह आपको लग रहा हो कि मुझे आऊ सकता नहीं है क्योंकि आप उस फिल्ड में हैं तो आपको उतना तो नबव है पर एक रहता है नहीं कि यार की स्पीस थेरपी जाकर लेंगे वहां पर नजाने क्या सिखा रहे हैं और मेरे दिमाग में वहीं यह काम कर रहा है क कि हाँ स्पीस थेरपी से कुछ होता है वहां जाकर देखेंगे वह क्या बदाते हैं वह जो भी बदाते हैं वह सो परशेंट करेंगे मैं साइद अपने परह से कर रहा हूं मैं किसी पूछा नहीं है ना इसको पोल कर रहा हूं तो साठ या सतर परसेंट को काम मैं हो जाना कर और उमीद है एक दिन आपसे भी मिलेंगे और मैं स्पीस थेरपी बूलूँगा और अपने पे इतना काम करूँगा कि मैं इसको 100% खत्म करना चाहता हूँ खत्म नहीं है गुस्ता आता है थोड़ा सा भी अगर इसा लगता है कि हमें थोड़ा सा भी पनाव है वीडियोज में नहीं होती है वीडियोज लोगों के सामने कैसा रखते हैं उनको मालूल ही नहीं होता कि स्टेंडिंग नहीं है पर मैं अपने नीजी जीव में फोलो करता ह हैं आपको जानता हूं कि हम भाई है इसे मेरी बात्सित होती है नहीं हो ने लोगों के समनी वही चीश्य थेरापी देता हूं उनको एक राय देता हूं आप यूटूब पर व्यूडियो वीडियो बनाईए और हर स्टैमर लोगों को यूटूब पर वीडियो क्यों बनानी चाहिए इसके benefits क्या है क्योंकि आपको इसका experience है आप इससे अच्छे से बता सकते हैं अच्छे इस से कितना फायदा होता है तो यह तो हमारे जो बातशीत हुई है इसमें लोगों पता लग गया हुगा है कि 2019 में जब आपने उसे फोन पर बात की थी और आज मैं आपके सामें इंट्रू दे रहा हूं तो उसमें कितना फ़र आज पर आज किसमें में जब फोन पर कि इतना बड़ी वह आपको समझता हो कि बहुत बड़ा रेक्टी हो उसके सामे आप अगर आप केमरा उन करते हैं तो उनका जो हाओ भाओ है वो पूर्जी त्रीके से बदल जाएगा वो अपने आपको यह से संभाल के सकता हो तो वह केमरे का दबाव है अगर यह दबाव अगर आप जहल जाते हैं तो आपको बहुत साइदा हो दूसरी चीज कि केमरे पर आपको उसके दिन के लगतार बोलूमा लगतार बोलूमा कोई भी कट नहीं हो जाए तो बहुत ज्यादा इसमें सुधार होता है आपने बोलने की सेली में सब्दों में बहुत जड़ा सुधार होता है मैं आज वीडियो मनाता हूं तो मतलब से कोमेंट आते हैं कि आप कुछ है को यह बोलते हैं वह बोलते हैं मैंने का यह तो कोई दिक नहीं चलता रहेगा मेरा सबसे पहले हुए बिना हक लाई हुए बोलूम और इसमें मुझे लगता है कि बहुत ज़़ादा हुए उतना मतलब यह से पील है अब लोग मुझे बताते हैं कि आज से ऑनकी साल पहले आ पिसमेंट लेगे जो लड़के मेरे साथ पढ़ते हैं वो कहते हैं कि तुम ज़्यूँ बना रहे हैं तो यह जो फुड कहते हैं कि मुझे त् लगवग 8-9 में पढ़ता था, उसमें मेरे पीसर थे, वो मुझसे यूट्यूब के जरीए आज मतल मेरे पास आया है, मैं मुझसे जूरे हैं, तो वो कह रहे हैं कि मुझे तो यकीन ही नहीं हुआ कि आपको उतनी जादा स्टेमरिंग आती थी और आप यूट्यूब पे इसको फेस कीजिए, और हो सकता है उतनी दोबों से मिलिए, घर में चित कर, मायूस होकर मत देखिए, जिन्दगी है, वो कहते हैं ना कि यह हमारी जिन्दगी एक आईसक्रीम की तरह खाओगे, तो तो आप मज़ा लोगए, वरना यह तो पिंगनी तो ऐसे ही है, तो स्टेम करने की, यह मैं आपको कह सकता हूँ, आपने बिलकुल शालिंता से अपना समय लेकर के अपनी बात को बोला है, और इसके लिए बहुत-बहुत धन्यवाद, आपने अपना किमती समय निकालकर इंट्रिव्यू दिये हैं, थैंक्यू सो मच, आपको भी बहुत-धन्यवाद, तो उमीद है कि हम भी बहुत जल्द ये लेंगे, आप से स्थेपी भी लेने आएंगे, ऐसा मैं में सोच रखा हैं.